Neha Singh Rathore कह रही हैं कि भोजपुरी की अस्मिता को ठेस पहुंचा रही है बीजेपी, manoj tiwari जैसे लोगों को टिकट दे करके।
उसको दर्द होता है महिलाओं पर, उनको दर्द होता अश्लीलता पर, तो संदेश खाली चली जाती। Neha Singh Rathore वो राहुल गांधी के साथ झंडा लेके कांग्रेस का लाल बाबा बनेंगे मुख्यमंत्री, लाल बाबा बनेंगे प्रधानमंत्री, मैं देखने आई हूँ। वह नौटंकी चल रहा था, नौटंकी चल रहा था कि ये देखने गई थी। वह लोकगीत लिखना है, काबा काबा लिखना सिखाया जा रहा था। जो काबा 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 का वहीं पे गाते हैं जहां पर सरकार होती है बीजेपी की, और जहां नहीं होते हैं वहां पर गावा गावा गावा, हम तो लोक गायिका, हम तो लोक गायिका हैं। अरे लोक गायिका नहीं हो तुम, कांग्रेस के भोंपू हो। जब ट्रोल होने लगती है तो विक्टिम कार्ड अभी खेल लेंगे, एगो नाक में सुई लगा के वो लगा, देखिए हम बीमार हैं, हॉस्पिटल में हैं, हॉस्पिटल में। अरे तुम मानसिक रूप से बीमार।
Manish Kashyap को चुनाव लड़ना चाहिए कि नहीं लड़ना चाहिए?
बिल्कुल नहीं लड़ना चाहिए, बिल्कुल उसकी क्षमता नहीं है चुनाव लड़ने की।
तो Manish Kashyap निर्दलीय खड़ा हो रहे हैं, क्या लग रहा है इस बार?
खबर बताने वाले यदि खबर बनने लगे ना तो वो बेखबर हो जाती है, उससे दुनिया वो खत्म हो जाती है। वो गया था पत्रकार और जेल से बाहर निकला नेता बन करके, खत्म हो गया। उसको भी पता है निर्दलीय लड़े और बीस हजार वोट नहीं आया तो फिर ये जो हवाबाजी है सौ मिलियन पाँच सौ मिलियन, वो आजकल बड़े यूट्यूबर के साथ मिल रहे हैं, घूम रहे हैं, तो उसका क्या रह जाएगा। तो निर्दलीय वो लड़ेंगे नहीं, इतना तो समझदार है।
Manish Kashyap और पवन सिंह बिहार में बहुत बड़ा खेला करने वाले हैं।
मैं बार बार कहता हूँ, भाजपा ऐसे लोगों को लाने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है? क्यों आपको पवन सिंह चाहिए भाई? भाजपा को किसी अवन पवन समन की जरूरत ही नहीं है।
कैसे देखते हैं इन सब चीज़ों को? Neha Singh Rathore कह रही हैं कि भोजपुरी की अस्मिता को ठेस पहुंचा रही है बीजेपी, manoj tiwari जैसे लोगों को टिकट दे करके।
Neha Singh Rathore कौन? वो जो राहुल गांधी का झंडा लेकर के भारत जोड़ो न्याय में घूम रही थी, भारत जोड़ो यात्रा में ना, कांग्रेस की कार्यकर्ता है, गीत गाती है वो। उसको दर्द होता है महिलाओं पर, उनको दर्द होता अश्लीलता पर, तो संदेश खाली चली जाती। राहुल गांधी का झंडा लेकर के नेहा सिंह राजपूत, क्या नाम है, राठौर, Neha Singh Rathore, वो राहुल गांधी के साथ झंडा लेके कांग्रेस का लाल बाबा बनेंगे मुख्यमंत्री, लाल बाबा बनेंगे प्रधानमंत्री, मैं देखने आई हूँ।
राठौर।
वह नौटंकी चल रहा था, नौटंकी चल रहा था कि ये देखने गई थी भारत जोड़ो न्याय यात्रा। क्या था वहाँ, ड्रामा चल रहा था, वहाँ लोकगीत लिखना है, काबा काबा लिखना सिखाया जा रहा था, तो वहाँ चली गई थी। एक बार संदेश खाली चली जाती। अश्लीलता की इतनी बात है तो प्रियंका गांधी क्या सहयोगी है जो उसका एकदम साथ खड़ा होता है, उसका एम्प्लॉय है, उसका ऑफिस में काम करता है, उस पर भी महिला छेड़छाड़ का है, तो फिर उसको करो। ये एक आंख से चश्मा लगा करके, ये जो पहले ये वामपंथिया करा करते थे, लेकिन आजकल कांग्रेस पार्टी के जो पेड़ कार्यकर्ता सब है ना, जिसको लगता है कि हम करेंगे दूसरा रास्ता बना लेंगे, जो काबा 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 का वहीं पे गाते हैं जहां पर इनकी सरकार होती है बीजेपी की, और जहां नहीं होते हैं वहां पर गावा गावा गावा, हम तो लोक गायिका, हम तो लोक गायिका हैं।
हम्म। हम्म।
अरे लोक गायिका नहीं हो तुम, कांग्रेस के भोंपू हो। इसी तरह से आप जब ट्रोल होने लगती है तो विक्टिम कार्ड अभी खेल लेंगे, एगो नाक में सुई लगा के वो लगा, देखिए हम बीमार हैं, हॉस्पिटल में हैं, हॉस्पिटल में।
हम्म। हम्म।
अरे तुम मानसिक रूप से बीमार हो।
हम्म, मानसिक रूप से बीमार है।
जाहिर तौर पर यदि कोई महिलाएं संदेश खाली पर चुप रहती हैं और मणिपुर पे सवाल उठाती हैं, राजस्थान की महिलाओं पे चुप रहती हैं और इसको भोजपुरी की याद आती है, तो वो ऐसा भोंपुओं को लोक गायिका कहना बंद कर दो। और ऐसे जो कांग्रेस के पेट कार्यकर्ता हैं, जो झंडा लेकर के राहुल गांधी की यात्रा से घूमते हैं, ऐसे लोगों को मंच देना, इस पे बात ही करना मुझे लगता है कौन है यार।
हम्म। हम्म।
बहुत बड़ा एगो आया था, देश विरोधी नारे लगे, जेएनयू में बड़का नेता बना था, उसके पीछे सहला रशीद दीवाना बन के बावड़ा होकर के प्रकाश राज, वो क्या नाम है वो, वो जो कट्टर इस्लामिक है वो गायक गीतकार फरहान अख्तर के पिताजी, ये रवीश कुमार, राहुल कंवल सब तो गए थे कन्हैया कुमार को जिताने के लिए, तीसरा नंबर पे रह गया था बेगूसराय में अपना वोट पर, अपना बूथ पर, अपना गांव में।
हम्म। हम्म।
तो इस सबको क्या है ना कि सब आज देश में ये आज की स्थिति नहीं है, ये परसे से बरसों से।
कहा यह जा रहा है कि neha singh rathore अब इतना ज़्यादा उनका व्यक्तित्व तो बड़ा हो चुका है कि manoj tiwari को टक्कर दे करके वो हराएंगी दिल्ली में और उसके बाद भोजपुरी के मान सम्मान का बा, बात जो है वो आगे बढ़ाएंगे अपने हिसाब से।
हमारे यहाँ ना कहावत बहुत गंदा है, इसीलिए हम नहीं कहेंगे, स्त्री का बात है।
हम्म।
लेकिन सच यही है ना कि नपुंसक के घर अगर औलाद पैदा ले लेना तो लोग चूम चूम के उसको मार देते हैं। मैं वो नहीं कहता हूँ कि किसी पे, जब भी कोई ऐसे कुछ वक्ता बोला जो मोदी को गाली दे दिया, जो उसको देश के ये वामपंथने नाच नाच करके उसको बड़ा कर देती है।
हम्म।
हम देखेंगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे करते हुए उसको बना देती है बड़का opposition of leader, leader of opposition.
हम्म।
जैसे कन्हैया कुमार था, जैसे वो जेल में जो गया नियाजू, पता नहीं कितने कितने थे, सबको बड़ा बनाया जाता है जिसकी औकात उनके वार्ड काउंसिलर बनने की औकात नहीं होती है।
हम्म।
वो लोग आजकल बड़े बड़े नेता बन गए हैं। और कांग्रेस में तो और हैं, कांग्रेस में राहुल गांधी की स्थिति इतनी कमजोर क्यों हुई? क्योंकि ऐसे जिसका धरातल पे कोई वजूद नहीं, जिसको चार लोग जाने नहीं, गालीबाजी करो, एक तरफा बात करो, उसको कहो कि ये निष्पक्ष है, ये लोक गायिका है, ये फलाना है, ये ढकाना है।
हाँ।
अरे भैया दलाली करना बंद करो। अगर स्त्री है तो वह राजस्थान, मणिपुर, संदेश खाली तीनों जगह स्थिति स्त्री है।
हाँ।
और अगर कोई संदेश खाली को छोड़ के, राजस्थान को छोड़ करके मणिपुर की बात करता है तो वो दलाल है। और जो केवल अगर मणिपुर की बात करता है और या केवल संदेश खाली की बात करता है, वो दोनों स्थितियों में दलाल हैं। ऐसे लोगों को लोक गायिका जैसे लोकगीत, लोक गीतकार जैसी बातें कहना बंद कर दो।
हम्म, बंद करना है अभी स...
दूसरी बात, वो सवाल अगर उठा रही है तो सिर्फ भैया अगर स्त्री और की बात अगर है तो सिर्फ इन्हीं लोगों पर क्यों?
हाँ, कहे पूरा कर लीजिए। हम्म।
जब वो अर्धनग्न अवस्था में रंग दे मुझे गेरुआ गाना गा रहा था। और अभी जो पठान फिल्म में आई थी ना, उसमें जब बिकनी पहन के नाच रही थी महिलाओं का, तब इसके अगर इसमें neha singh rathore में दम है तो एक बार कहे बॉलीवुड तुम अश्लीलता दिखाना बंद कर, लेकिन पैसा नहीं मिलेगा, पेटीएम नहीं मिलेगा, कांग्रेस पार्टी से टिकट नहीं मिलेगा, कांग्रेस पार्टी की न्याय यात्रा में जाने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए नेहा सिंह को ये लोग दिखते हैं।
हम्म।
और manoj tiwari की राजनीति की शुरुआत कराई थी अखिलेश यादव की पार्टी समाजवादी पार्टी ने। जो कहो समाजवादी पार्टी को ऐसे लोगों को भस्मासुरों को खड़ा क्यों किया अगर ये भस्मासुर है तो?
हम्म। हम्म।
ये कहना, ये सेलेक्टिव नैरेटिव बनाना बंद करो नेहा सिंह, तुम एक्सपोज हो चुकी है। मैं और मैं नज़रों में आंखों में आके डाल कर कह रहा हूँ neha singh rathore तुम एक्सपोज हो चुकी हो, तुम वहीं पर गाना गाती हो जहां पर बीजेपी की सरकार है, वहां पर तुम चुप हो जाती हो जहां कांग्रेस की पार्टी कांग्रेस की सरकार वहां पर एक्टिव रहती नहीं रहती है।
नहीं।
वो पेपर लीक जब राजस्थान में हो रहा था तो neha singh rathore ऐसे थी, जब संदेश खाली में हो रहा था तो neha singh rathore ऐसे थी, और जैसे मामला आ गया मणिपुर, अरे अरे महिला महिला, तो ये कांग्रेस की करना बंद कर दो, एक्सपोज हो चुके हैं ये लोग, इस पे चर्चा भी करना बेकार है।
हम्म। हम्म। अच्छा, क्या लग रहा है पवन सिंह को लेकर के चर्चा जैस जिस तरीके से था कि वो चुनाव लड़ेंगे, फिर पूरा का पूरा विपक्ष जो है वो हमलावर हो गया, साथ में neha singh rathore भी। लोग कह रहे थे कि पवन सिंह अभद्र गाना गाते हैं महिलाओं के ऊपर, इसलिए उनको टिकट दिया जा रहा है, ये बीजेपी वाले होते ही ऐसे हैं, पहले महिलाओं को गाली दिलवाते हैं, फिर कहते हैं कि महिला सम्मान, फिर कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। पवन सिंह को कैसे देखते हैं अगर यदि वो बिहार से चुनाव, पहले तो अभी फिक्स नहीं हुआ आसनसोल को लेकर के, बिहार से लड़ेंगे तो क्या कुछ कहना चाह रहे हैं?
मुझे लगता है कि भाजपा को ये बात तो सही है कि भाजपा से पहले तो बात हुई होगी पवन सिंह की कि वो चुनाव लड़ेंगे, उनकी टिकट घोषणा तो ऐसे नहीं किया गया होगा, सब कुछ बात फाइनल हुआ होगा, आसनसोल टिकट सीट भी बताया गया होगा।
हम्म।
उसके बाद अगर मना करते हैं तो ये भाजपा का जो नेतृत्व है, और मैं बिल्कुल कहता हूं कि भाजपा के नेतृत्व को इस बात को समझना चाहिए कि आप जिसका टिकट फाइनल कर रहे हैं उसको तो ठोक बजा लीजिए।
हम्म।
ये 303 से 370 पहुंचाने के चक्कर में इस शर्त पर 370 पहुंचाएंगे तो ये बहुत दुखदाई है, क्योंकि देश में आज आपसे उम्मीद है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कांग्रेस का पार्टी की निरंकुशता, उनके जो भारत विरोधी कई ऐसे कार्य हुए, जो सनातन विरोधी ऐसे कार्य हुए, जो संस्कृति विरोधी ऐसे काम हुए, जो विकास विरोधी ऐसे काम हुए, जो जनता विरोधी ऐसे काम हुए, उससे आजीज होकर के लोग भाजपा के साथ आज देख रही है और एक उम्मीद झलका है कि चलो यार हमारे यहाँ घर तो मिला, हमारे यहाँ नल तो से जल तो मिला, हमारे यहाँ आसमान तो मिला, हमारे यहाँ अपना अटेस्टेड कराने का अधिकार मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जब सब कुछ मिला है तो हम लोग भाजपा का के कहते हैं कि चलो ये सरकार अच्छी है, जनता कह रही है हम इसको लाएंगे।
लाएंगे।
उसके बीच में अगर पवन सिंह जैसा प्रकरण होता है तो ये केंद्रीय नेतृत्व को जो इनपुट देने वाले तंत्र हैं, जो पवन सिंह को लेकर के गए थे और मिलवाए थे, उन लोगों को एक बार कान अमेट करके अमित शाह जी को पूछना चाहिए कि ये क्या करवा दिए।
हम्म, हम्म। मतलब अभी भी पवन सिंह का टिकट जो है वो मतलब नहीं देने का मूड में हो भाजपा तो अच्छी पहल होगी, पवन सिंह को अगर टिकट ना दे भाजपा तो।
देखिए, भाजपा को किसी अवन पवन समन की जरूरत ही नहीं है, किसी की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये नरेंद्र मोदी ने नरेंद्र 400 पर ये नेता कराएंगे क्या, चेहरा कराएंगे या जनता कराएगी?
हम्म। अरे 400 पार भी तो करना है। पवन सिंह जाने माने दिग्गज आदमी है भाई साहब, जहां जाएंगे वहां से जीत के लड़ लेंगे।
वो ये जितने नेहा सिंह, पवन सिंह, manoj tiwari, मैं सबकी बात करता हूँ।
हम्म।
कांग्रेस से भी खड़े हुए थे कई लोग, कई नेता, वो क्रिकेटर खड़े हो रहे हैं।
हम्म।
हम कहते हैं पार्टी इतने बड़े ताकत हो ना, तो पार्टी का सिंबल छोड़ करके निर्दलीय खड़ा होकर के आधा जितना जीतने वाले का आधा वोट लेकर के आ जाओ, उस दिन हम बात कर लेंगे।
हम्म। तो अब निर्दलीय की बात कर रहे हैं तो Manish Kashyap निर्दलीय खड़ा हो रहे हैं, क्या लग रहा है इस बार Manish Kashyap का?
एक पत्रकार जेल, वो सन ऑफ बिहार कहा जाता था उसको, कुछ लोग कहते थे, उसने भी खुद अपने आप को प्रचारित किया। पत्रकार के रूप में व्यक्ति था और नेतागिरी में जैसे आया ना तो खत्म हो जाता है।
हम्म।
वो गया था पत्रकार और जेल से बाहर निकला नेता बन करके, खत्म हो गया।
हम्म।
मैं मनीष को उम्र में हमारे ही उम्र के बराबर होंगे, एक सलाह जरूर देंगा कि खबर बताने वाले यदि खबर बनने लगे ना तो वो बेखबर हो जाती है, उससे दुनिया वो खत्म हो जाती है। चाहे वो रजी अजीत अंजुम हो, चाहे रवीश कुमार हो, चाहे जितने सपन दास गुप्ता ही क्यों ना हो, चाहे वो उर्मिलेश ही क्यों ना हो, जितने पत्रकार अगर खबर बताने वाले खबर बनने लगे उस दिन उनका पत्रकारिता खत्म, और जिस दिन पत्रकारिता खत्म उस दिन वो व्यक्ति खत्म हो जाता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए Manish Kashyap निर्दलीय और लड़ेंगे क्यों, उसको भी पता है निर्दलीय लड़ें और बीस हज़ार वोट अगर आ गया या नहीं आया तो फिर ये जो हवाबाजी है सौ मिलियन पाँच सौ मिलियन, वो आजकल बड़े यूट्यूबर के साथ मिल रहे हैं, घूम रहे हैं, तो उसका क्या रह जाएगा। तो निर्दलीय वो लड़ेंगे नहीं, इतना तो समझदार है वो लड़े।
हम्म। कह रहा है, कह दिया उन्होंने टीवी पे कि चुनाव तो लड़ेगा ही किसी हालत में Manish Kashyap.
अरे हमारे यहाँ भी गोपाल मंडल हैं भागलपुर से, करें एकदम लड़वे करेंगे, टिकट देवे करेगा पार्टी, ऐसे नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
पार्टी को भी पता है कि भैया कहीं ऐसी बात ना हो जाए कि पार्टियों को ये कहना पड़े ये उनका व्यक्तिगत बयान है।
हम्म।
देखिए भाजपा एक बात तो सही है कि जो ज़्यादा बकबक करने लगता है उसको शांत करा देती है।
हम्म। हम्म।
तो भाजपा साक्षी महाराज को शांत करा दी, कई ऐसे गिरिराज सिंह पर क्या क्या बोल जाते थे, शांत करा दी। तो फिर एक नए ऐसे लोगों को जिसको लेकर के पार्टी को ये कहना पड़े कि ये उनका व्यक्तिगत राय है, ऐसे लोगों को टिकट तो नहीं मिलने वाली। और ये कौन कह रहा है यार, यहाँ अमित शाह का बहुत बढ़िया इस, अ, अ, इस,
हम्म। अच्छा, एक ये बताइए, चूंकि आप बिहार से हैं, Manish Kashyap को चुनाव लड़ना चाहिए कि नहीं लड़ना चाहिए?
बिल्कुल नहीं लड़ना चाहिए, बिल्कुल उसकी क्षमता नहीं है चुनाव लड़ने की। मैं बार बार कहता हूं कि सोशल मीडिया से ट्विटर पे जिसके बहुत ज़्यादा फॉलोअर थे ना, उसके वोट हार गया था दिल्ली के चुनाव से देखे, आप पूरे देश के चुनाव में देख लो, ये ट्विटर और फ्यूटर और ये सोशल मीडिया चुनाव नहीं जिता सकता।
हम्म।
आपको जनता में एक माहौल बनाना पड़ता है, वो जनता में माहौल आप सोशल मीडिया से बना सकते हैं, लेकिन वोट आपको एक सीमित क्षेत्र के लोग देंगे और सीमित क्षेत्र के लोग वो देंगे जिसको की सुविधाएं मिल चुकी है। वो एक नया इस तरह अगर ऐसा होता तो कन्हैया कुमार तो पूरे नेशनल मीडिया में छाए हुए थे और सबके हीरो थे, अपोजिशन लीडर की तरह प्रस्तुत हो रहे थे।
हम्म।
क्या हो गया, क्या हो गया, तीसरा नंबर पे रह गया।
हम्म। हम्म।
तो मेरी सलाह यह है कि वो चुनाव ना लड़े और नहीं लड़ेंगे, उसको अपनी क्षमता का औकात का तो बोलना गलत होगा, लेकिन क्षमता का पता हो, नहीं लड़ना चाहिए। अपनी जो रही सही प्रतिष्ठा है वो खत्म हो जाएगा। वैसा लगेगा कि यह पत्रकारिता नहीं कर रहा था, यह बीजेपी का भोपूगिरी बन रहा था और उस कारण से इस पर जेल गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन पर इनके जो सारे सामर्थ्य थे, हम लोगों ने भी समर्थन किया है।
कल एक टीवी चैनल में देखे कि वो कह रहे थे कि हम तेजस्वी यादव को भी गले लगाने के लिए तैयार हैं।
अब बताइए कि ऐसे आदमी, मैं जो कह रहा था एक बात, मुझे मनीष से कोई तकलीफ नहीं है।
हम्म।
Manish Kashyap ऐसे कई लोग अच्छी प्रतिभा वाली शाली लोग आते हैं सामने। प्रतिभाशाली होने का मतलब ये होता है कि वो काम कर रहे हैं, अपने फील्ड में काम कर रहे हैं, वो दूसरे फील्ड में क्यों जाने की कोई प्रयास करते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं माइक उठा लूँ तो शायद मैं अच्छा नहीं बनूंगा, मैं अगर प्रवक्ताई कर लूँ तो पार्टी का लैंडलाइन लाइन में बात करूँ, लाइन में बात करूँ, नहीं कर पाऊँगा।
हम्म। हम्म।
एक स्वतंत्र और स्वच्छंद वक्ता के रूप में मैं अपनी बात रख सकता हूँ, लेकिन यदि Manish Kashyap ऐसी बातें करते हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं।
हम्म।
इसीलिए मैंने कहा कि वो ऐसी बयान देना, वो चोर सोच रहे हैं क्या कि तेजस्वी यादव उनको टिकट दे देगा कि तेजस्वी को भी गले लगा लेंगे और ये क्या बीजेपी को भी गले लगा लेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे आपकी विचारधारा क्या है, आप किस विचारधारा के साथ खड़े हैं?
हम्म।
और दूसरी चीज कि क्या आप पर क्यों पार्टी विश्वास करे?
हम्म। हम्म।
यदि ऐसा होगा तो कल कौन आपका कहेगा नहीं नहीं ये तो मनीष जी की व्यक्तिगत बयान है, ये क्या पार्टी कहने को तैयार है?
हम्म। हम्म।
तो जो पार्टी तैयार है वो टिकट दे देगी, लेकिन ऐसे ढुलमुल नीति से काम नहीं चलने वाला।
हम्म। काम नहीं चलने वाला है। अच्छा एक बात बताइए, अगर यदि Manish Kashyap को ब्रांड ऑफ बिहार या सन ऑफ बिहार कहा गया और जिसको लेकर के वो इतने अस्वस्थ मतलब हैं कि हमें अगर यदि चुनाव लड़ेंगे, निर्दलीय भी लड़ेंगे, जीत जाएंगे, टिकट मिलेगा पार्टी की तरफ से तो भी जीत जाएंगे, तो ट्राई करने में क्या दिक्कत है? क्या पत्रकार को चुनाव नहीं लड़ना चाहिए या फिर वो चुनाव लड़ने के लायक ही नहीं है? मतलब कहाँ पे डिफ्रेंशिएट करना चाह रहे हैं इन चीज़ों को?
पत्रकार पहले पत्रकार तो बन जाए।
हम्म।
पत्रकार अभी पहला संघर्ष उसके जीवन का था, वहां से निकल के मैं कह रहा हूं पत्रकार जेल गया और जेल से बाहर आया नेता, ये फिल्मों में चलता है, कल काली जाएगा और कालिया बाहर आएगा, वो तो सुपरहिट हो जाएगी फिल्में।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
राजनीति में जनता दस हजार जनता आपके घर आ जाए और कहे कि हम चुनाव जरा देंगे, आप नहीं जीत सकते हैं।
हम्म। हम्म।
चुनाव लड़ने के लिए आपको मैनेजमेंट, ताकत, पैसा, प्रतिभा आपका विजन, आपके पास सब कुछ होना चाहिए। यदि व्यक्ति का विजन नहीं है, कैंडिडेट का विजन नहीं है, तो नेता का विजन, पार्टी का विजन, जिस पार्टी से वो आ रहे हैं, आपके पास वो है नहीं। आप तेजस्वी को भी गले लगा रहे हैं, आप मोदी को भी गले लगा रहे हैं, राहुल गांधी को भी गले लगा रहे हैं, तो ऐसे आप राजनीति में क्यों आएंगे? आपको निर्दलीय चुनाव लड़ना बिहारियों को एक चीज़ है आदत कि हमको खुड़क होता है। एक बार हम वकील वकील को केस में लड़ें और केस में वकील को बताएं कि हमसे ऐसे लड़ो, नेतागिरी करें, हम एक बार चुनाव लड़के बताएं कि ऐसे चुनाव लड़ा जाता है। लेकिन मैं मनीष को एक बार कहता हूँ, बार बार कहता हूँ कि मनीष, बिहार में कहावत है, किसी से बदला लेना हो तो उसको दो काम करवाओ, एक पुरानी गाड़ी खरीदवा दो, सेकेंड हैंड गाड़ी खरीदवा दो, और दूसरा उसको चुनाव लड़वा दो। तो मनीष जो है ऐसे सलाहकार हैं, उसको कहो। और मनीष बहुत परिपक्व आदमी है, मैं जानता हूँ उसको जितना तक समझ पाया हूँ, वो चुनाव तो लड़ने नहीं लड़ेगा, वो ठीक है माहौल बनाने के लिए होता है, मीडिया में खबर बनना है।
माहौल क्या, वो तो कह रहे हैं कि आ, उनके चैनल पे हमने देखा, कह रहे हैं कि Manish Kashyap और पवन सिंह बिहार में बहुत बड़ा खेला करने वाले हैं।
अरे भाई, खेला वो कर सकता है जिस जो सूत्रधार होते हैं, वो जो मंचन संभाल सकते हैं।
हम्म। हम्म।
आप पवन सिंह हो या कोई हो, मैं बार बार कहता हूँ, भाजपा ऐसे लोगों को लाने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है?
हम्म।
क्यों आपको पवन सिंह चाहिए भाई?
हम्म।
आपने तो आम जनता को भीड़ से निकाल करके भी लाया है, मंत्र बनाया है, क्यों चाहिए?
हम्म।
अभी मंत्रिमंडल में देखिए ऐसे ऐसे लोग, हरी सहनी नाम नहीं जानता था कोई, उनको बनाया आपने, लाया, उसको विधान पार्षद में विपक्ष का नेता बनाया, उसके बाद आज मंत्री बन गए।
हम्म।
क्या थी उनका वो सुदर्शन, वो महतो जी बेगूसराय वाले, क्या उनकी था?
हम्म।
तो ऐसे लोग, ये खेला बेला नहीं होता, खेला वही कर सकता है जिसके पांचों अंगुलियों में सूत्र बंधा हो और जो सूत्रधार हो। ये हवाबाजी उनके चैनल में।
हम्म तो इन तो इन लोगों को बिहार में जितने बड़े चेहरा हैं इस प्रकार के, इन लोगों को हटा करके क्या 40 में से उनचालीस सीट लेना या 40 में सात चालीस लेना बीजेपी संभव लग रहा है आपको?
बीजेपी मैनेजमेंट के साथ, नेतृत्व के साथ, चेहरा के साथ, काम के साथ, जनता के साथ, कार्यकर्ता के साथ, नैरेटिव के साथ, प्रचार के साथ, फंड के साथ, वो सब कुछ इस्तेमाल करती है। उसके बाद 40 में 40 आती है। दूसरे तरफ तेजस्वी यादव का वो चेहरा है। जब ये सत्ता में थे तेजस्वी यादव तो कैसे कह रहे थे, एक जो विदेश मंत्री है ना, दिल्ली वाले नहीं बचा पाएंगे, सूत दिए जाएंगे या ठीक कर दिए जाएंगे।
हम्म।
और जब सत्ता से बाहर हो गए, हम माई बाप, ये चलेगा क्या? तो ऐसे लोगों को लालू जी का वो शासनकाल हम लोगों ने नहीं देखा है क्या? बिहार का जंगल राज, इन्हीं के शासनकाल में कितनी <laughs> हुई है तेजस्वी यादव के शासनकाल में। ये क्या बिहारी को समझ सकता है क्या? नीतीश कुमार उनके साथ होते हैं तो लॉ एंड ऑर्डर बढ़ जाती की स्थिति खराब हो जाती है, भाजपा के साथ आते हैं तो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति सही हो जाती है। तो क्या है, दारू के साथ अगर पानी मिला या सोडा मिला, असली क्या है?
तो समझने का प्रयास कीजिए, ये बिहार में 40 में से 40 सीटों पर अगर भाजपा दावा कर रही है और जैसा कोई कोई बता रहे हैं उनचालीस हो जाएगा, कोई पैंतीस हो जाएगा।
हम्म।
मैं ये मानता हूं कि जितना काम बिहार में सड़कों का हुआ है, अस्पताल का हुआ है, एम्स का हुआ है, एयरपोर्ट का हुआ है, इन सारे हर घर, अरे हम लोग तो भैया गांव के हैं, नाथनगर में मेरा घर, छोटा सा गांव, वहां पर हर घर जल से हम लोग छठ में माथा पर लेकर के जाते थे कि कद्दू भात का दाल गलेगा, तो उसके लिए हमको नल का पानी लेके आना पड़ता था टाइम कल से, वहाँ से चौक से एकदम डेढ़ किलोमीटर से पानी लेके आते थे।
हाँ। हम्म। हम्म।
आज मेरे घर पे वही पानी का सप्लाई हो रहा है।
सब कुछ विकास हुआ है, लेकिन जो एक आरोप का दौर चल रहा है विपक्ष के तरफ से, पूरा आरोप लगा रहे हैं और उसमें सबसे आगे आजकल फ्रंट से लीड कर रही है neha singh rathore. और आपने देखा कि किस तरीके से जैसे manoj tiwari को कहा, अब वो ravi kishan के ऊपर कह रही हैं, एक ट्वीट देखिए आपके सामने है कि लहंगा उठा दे रिमोट से, और वो कह रहे हैं कि इसके ये गाना सुनने के बाद जो है ravi kishan जी का को जो है पार्टी आ, उनका रिमोट पार्टी ऑफिस में रख के क्षेत्र में भेजे, नहीं तो किसी का भी लहंगा रिमोट से उठा सकते हैं। तो इस प्रकार का जो आरोप चल रहा है इसको कैसे देखते हैं आप?
ravi kishan का ये गाना कब है? नेहा सिंह राजपूत उस समय राहुल गांधी के घर की पोछा लगा रही थी।
वो कह रहे हैं कि हमें महिला होने पे शर्म आ रहा है इस सब गाने को सुनने के बाद।
महिला ये ये गाना ये गाना महिला कब सुनी neha singh rathore?
हम्म।
ये तब जब कांग्रेस पार्टी के न्याय यात्रा में घूमने लगे और कांग्रेस पार्टी ने कहा कि चलो तुम शुरू हो जाओ। ये गाना कितना साल पुराना है और ravi kishan कितने साल से गोरखपुर से सांसद हैं, ये बता दो ना।
हम्म।
मैं यही कह रहा हूं कि ये सिर्फ किशन, अगर बात आप कर रहे हैं manoj tiwari की या इनकी उनकी, और आप बॉलीवुड वालों को छोड़ देते हैं, आप बात कर रहे हैं अगर संदेश खाली पे छुप हो जाते हैं तो फिर आप भोंपू हैं, लोक भोपिका, लोक गायिका नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
और अश्लीलता भोजपुरी में है तो फिर
हम्म। तो ये अश्लील है ना, सही में है ना, लहंगा रिमोट से उठाना ये तो अश्लीलता है और ये उसका वो खिलाफ कर रही है।
मैं तो कह रहा हूं भोजपुरी में है और भोजपुरी में अश्लीलता का मतलब 90% है।
हम्म।
आज भी भोजपुरी गाने लोगना चूल्हा चुनरी जीजा साली देवर भाभी जवानी इसी पे अटका हुआ है।
हम्म। हम्म।
लेकिन सिर्फ ये तीन लोग हैं क्या? और मैं आपको बात बता देता हूँ, एक सीन था manoj tiwari का जब वो फिल्मों में कर रहे थे, वो उसमें था कि भाभी के साथ पैर वैर दबाना या कुछ था, उन्होंने मना करवा दिया था।
हम्म। हम्म।
और manoj tiwari कितने दिनों से सांसद हैं, ravi kishan कितने दिनों से सांसद हैं, पाँच साल से वो किसका लहंगा उठाए हैं मुझे नहीं पता, नेहा सिंह को पता होगा।
हम्म। हम्म।
रिमोट से लहंगा अगर उठाओ किसी महिला का तो सामने लेके आए।
हम्म।
वो पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं ravi kishan क्या? ये नरेटिव ये आज पहली बार इसको, क्योंकि इस नाम के लिए नरेटिव बनाओ, पेड होता है कई बार कैंपेन, इस नाम पे कैंपेन करो और न संदेश खाली पे चुप हो जाओ।
हम्म। हम्म।
ये लोग भोपिका है, लोग गायिका नहीं है। मैं बार बार कहता हूँ और इस पे चर्चा मत करें, इतना लेवल neha singh rathore का नहीं है। किसी भी राजनीतिक भोंपुओं का इतना औकात नहीं है कि जिस पर मुझे बात करनी चाहिए, चाहे वो neha singh rathore हो या कोई भाजपा वाले हो।
ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद।